नमस्कार, मैं हूं साक्षी। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले अब एक नजर सुर्खियों पर। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने दी बधाई। Bihar में ईंट भट्टे से प्रदूषण में बढ़ोतरी। Mahashivratri पर Bihar के शिव मंदिरों में उमड़ी भक्तों की भीड़। शिक्षा विभाग ने हजार से अधिक शिक्षकों के re-verification का दिया आदेश। इंग्लैंड के खिलाफ पांचवें टेस्ट मैच में रोहित शर्मा और शुभम गिल ने लगाया शतक। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने दी बधाई। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के मौके पर मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने बधाई दी है और इसके साथ ही जानकारी दी है उन्होंने कि पिछले 18 सालों से महिला सशक्तिकरण और उनकी स्थिति को बेहतर करने के लिए राज्य सरकार की ओर से काम किए जा रहे हैं। सात निश्चय एक के तहत आरक्षित रोजगार, महिलाओं को अधिकार के तहत सभी सरकारी सेवाओं में महिलाओं को 35% तक का लाभ दिया जाता है। प्रारंभिक विद्यालयों की नियुक्ति में 50% तक का महिलाओं को आरक्षण है। इधर राज्य में पंचायती राज्य संस्थाओं में भी महिलाओं को 50% तक का आरक्षण दिया जाता है और उसके अलावा इंटर और स्नातक में उत्तीर्ण होने वाली छात्राओं को भी सरकार आर्थिक मदद प्रदान करती है। Mahashivratri पर Bihar के शिव मंदिरों में उमड़ी भक्तों की भीड़। Mahashivratri के मौके पर Bihar के शिव मंदिरों में भक्तों की भीड़ उमड़ पड़ी है। Patna समेत पूरे Bihar के शिव मंदिरों में हर हर महादेव की गूंज सुनने को मिल रही है। मुजफ्फरपुर के गरीबनाथ मंदिर की बात करें तो यहां भक्तों का जनसैलाब देखने को मिल रहा है। मंदिर में प्रशासन के द्वारा भी विशेष तैयारी की गई। यहां भगवान के दर्शन के लिए दो किलोमीटर लंबी लाइन लग चुकी है। इधर सुबह चार बजे से ही भागलपुर के अजगैबीनाथ के पट खुल गए थे। वहीं लाखों शिव भक्तों ने आज गंगा में डुबकी लगाई। धार्मिक मान्यताओं के अनुसार आज के दिन गंगा स्नान करने पर सारे पाप धुल जाते हैं और सुख की प्राप्ति होती है। paper leak मामले में EOU की Bihar में दबिश। सिपाही भर्ती परीक्षा paper leak मामले में Patna के सरदार पटेल भवन के छठे तले में मौजूद इसके पुराने कार्यालय के साथ ही Patna के हज भवन में मौजूद नए कार्यालय में टीम ने सघन छानबीन की है। इस दौरान परीक्षा से जुड़े सभी कागजातों की जांच हुई। EOU की टीम ने कार्यालय में मौजूद कर्मियों से पूछताछ की है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार प्रश्न पत्र के टेंडर, परीक्षा से जुड़ी पूरी प्रक्रिया आदि के कागजात निकलवाए गए। तत्कालीन अध्यक्ष के कमरे की भी तलाशी ली गई है। यहां रखे दस्तावेज सहित उपकरणों की जांच की गई। हालांकि इस दौरान क्या बरामद हुआ है इसकी पुष्टि नहीं की गई है। Bihar में ईंट भट्टे से प्रदूषण में बढ़ोतरी।
Bihar में ईंट भट्टे पर सर्वे किया गया और इसमें पाया गया है कि दूसरे राज्यों की तुलना में यहां ईंट पकाने के लिए कोयले की तीन गुना अधिक खपत हो रही है। सरकार द्वारा कार्बन को कम करने का आदेश है। राज्य में कार्बन का सबसे अधिक उत्सर्जन थर्मल प्लांट से होता है और उसके बाद दूसरा स्थान ईंट भट्टे का है। इस कारण ग्यारह दशमलव छह मिलियन टन कार्बन उत्सर्जित हो रहा है। Bihar के जलवायु अनुकूल और न्यून कार्बन पर आधारित रिपोर्ट को जारी किया गया है। इसमें ये बात सामने आई है कि अधिकतर भट्टे संचालक एक लाख ईंट पकाने में लगभग 30 टन कोयले का प्रयोग कर रहे हैं। वहीं दूसरे राज्यों में आठ लाख कोयले का उपयोग कर एक लाख ईंट तैयार हो रहा है। शिक्षा विभाग ने एक हजार से अधिक शिक्षकों के re-verification का दिया आदेश। Bihar में शिक्षकों को राज्यकर्मी का दर्जा दिलाने के लिए सक्षमता परीक्षा का आयोजन किया गया और उसमें एक हजार दो सौ पांच शिक्षक जांच के घेरे में आ चुके हैं। विभाग ने इन शिक्षकों के re-verification का आदेश दिया है। शिक्षा विभाग ने परीक्षा में पारदर्शिता लाने के लिए जांच के निर्देश दिए हैं। विभाग की ओर से कमांड एंड कंट्रोल रूम में चरणबद्ध तरीके से शिक्षकों को बुलाकर उनका भौतिक सत्यापन करने का आदेश है। आपको बता दें कि शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव के के पाठक की अध्यक्षता में ये फैसले लिए गए। वहीं सक्षमता परीक्षा में शामिल होने के लिए करीब दो लाख इक्कीस हजार दो सौ पचपन शिक्षकों ने आवेदन दिया था। एमएलसी चुनाव में महागठबंधन के पांच उम्मीदवार। Bihar विधान परिषद चुनाव में महागठबंधन के पांच प्रत्याशी होंगे और इसमें आरजेडी के चार और भाकपा माले के एक प्रत्याशी हो सकते हैं। आरजेडी की ओर से पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी, पूर्व मंत्री अब्दुल बारी सिद्दीकी, पार्टी प्रदेश प्रवक्ता डॉक्टर उर्मिला ठाकुर, शिवहर संसदीय क्षेत्र के पूर्व उम्मीदवार फैसल अली और प्रदेश महिला अध्यक्ष रितु जायसवाल आदि की उम्मीदवारी पेश की जा सकती है। आपको बता दें कि राजद की ओर से अन्य नामों की भी घोषणा हो सकती है। वहीं भाकपा माले ने अपने कोटे से एकमात्र सीट पर शशि यादव का नाम घोषित कर दिया है। मालूम हो कि राज्य में एमएलसी का चुनाव 21 मार्च को होगा। Rajdhani Express से तस्करी के सोने के साथ तस्कर गिरफ्तार। लोकसभा चुनाव को देखते हुए केंद्रीय एजेंसी तस्करों के खिलाफ अलर्ट मोड पे है और इसी कड़ी में राजस्व खुफिया निदेशालय यानी कि डीआरआई ने अररिया, मुंबई और गुरुग्राम में विशेष अभियान चलाया और इसी कड़ी में राजस्व खुफिया निदेशालय यानी कि डीआरआई ने अररिया, मुंबई और गुरुग्राम में विशेष अभियान चलाया और 40 किलोग्राम सोना, 6 किलोग्राम चांदी और 5.43 करोड़ नकद को बरामद किया है और इसके साथ ही तस्करी में शामिल 12 लोगों को गिरफ्तार किया गया है। बताया जाता है कि नेपाल के रास्ते तस्करी के सोने को अररिया लाया गया था। इस दौरान केंद्रीय जांच एजेंसी ने चार तस्करों को धर दबोचा। इधर पाटलिपुत्रा रेलवे स्टेशन से गुवाहाटी से बांग्लादेश तस्करी को लेकर जा रहे दो दशमलव पांच शून्य किलोग्राम सोने को पकड़ा गया है और इसमें शामिल तीन लोगों की गिरफ्तारी हुई है।
Maithili thakur को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड से किया सम्मानित। Bihar की गायिका Maithili thakur को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नेशनल क्रिएटर अवार्ड से सम्मानित किया है। आपको बता दें कि देश भर के चर्चित तेईस चेहरों को नेशनल क्रिएटर्स अवार्ड से सम्मानित किया गया। इसमें Bihar की गायिका Maithili thakur का भी नाम शामिल है। दिल्ली के भारत मंडपम में कार्यक्रम का आयोजन किया गया और उसमें पीएम नरेंद्र मोदी ने Maithili thakur को अपने हाथों से अवार्ड दिया। इसके साथ ही प्रधानमंत्री ने गायिका की तारीफ की है। मालूम हो कि देश में पहली बार इस तरह की प्रतियोगिता का आयोजन किया गया है। तेईस विजेताओं को अलग अलग कैटेगरी में अवार्ड दिए गए हैं। भागलपुर से Patna और दिल्ली की हवाई सेवा होगी शुरू। भागलपुर से Patna और दिल्ली के लिए जल्दी हवाई सेवा शुरू होगी। इसके लिए कवायद तेज हो चुकी है। डीएम की ओर से मुख्य सचिव मंत्रिमंडल सचिवालय विभाग को इस संबंध में पत्र लिखा गया है। इसमें कहा गया है कि भागलपुर जिला पुराना वाणिज्य केंद्र है और पर्यटन की दृष्टि से भी ये जिला काफी महत्वपूर्ण है। यहाँ एयरलाइन सर्विस को उपलब्ध कराया जा सकता है। प्राचीन विक्रमशिला विश्वविद्यालय भागलपुर में ही स्थित है और इसके अलावा मंदार पर्वत भी भागलपुर के समीप अवस्थित है। ये शिक्षा का केंद्र रहा और पहले यहाँ हवाई जहाज का परिचालन किया जा चुका है। भागलपुर से Patna और दिल्ली के लिए हवाई सेवा को जोड़ने की जरूरत है। साइबर शातिर work from home से लेकर online सामान मंगवाने के नाम पर लगा रहे चूना। Bihar में साइबर शातिर ठगी के लिए कई तरीका अपना रहे हैं। Patna के रामकृष्णा नगर इलाके में एक महिला को विज्ञापन देखकर online सामान मंगवाना महंगा पड़ गया। साइबर शातिर ने इस तरह से दो लाख रुपए की ठगी की घटना को अंजाम दिया है। इस संबंध में पीड़िता ने नेशनल साइबर क्राइम पोर्टल पर शिकायत दर्ज कराई। वहीं work from home का झांसा देकर और बिजली मीटर अपडेट करवाने के नाम पर भी साइबर शातिरों ने लाखों की ठगी की है। work from home का झांसा देकर गांधी मैदान इलाके के निवासी पार्थ भगत के खाते से 10 लाख रुपए तक की ठगी की घटना हुई है। Patna में कोरोना के मिले चौदह मरीज। Bihar में एक बार फिर से कोरोना के मरीज सामने आ रहे हैं। इसी कड़ी में राजधानी Patna से गुरुवार को चौदह मरीज मिले हैं। इसमें सबसे अधिक संक्रमित पालीगंज, फतुहा और दुल्हिन बाजार इलाके में मिल रहे हैं। आपको बता दें कि अधिकतर मरीजों की कोई ट्रैवल हिस्ट्री नहीं है। बताया जाता है कि बीते एक सप्ताह में कोरोना मरीजों की संख्या में लगातार बढ़ोतरी दर्ज की जा रही है। वहीं अस्पताल में इलाज की व्यवस्था है और इसके साथ ही जांच की भी व्यवस्था की गई है। मालूम हो कि सरकारी अस्पतालों में जांच की सुविधा निःशुल्क है। जानकारी के अनुसार Patna में अभी तक सौ से अधिक संक्रमित मिल चुके हैं। सुशील मोदी ने रेलवे के निजीकरण को लेकर दिया बयान। Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील मोदी ने रेलवे के निजीकरण को लेकर बयान दिया है। उन्होंने कहा है कि रेलवे का निजीकरण नहीं होगा, उसके अलावा देश की कोई संपत्ति नहीं बेची गई है। सुशील मोदी ने लालू परिवार पर हमला बोलते हुए कहा है कि तेजस्वी यादव के माता पिता पशुओं का चारा खा गए, सड़क निर्माण का अलकतरा और गरीबों का जमीन भी उन्होंने हड़प लिया। लालू प्रसाद यादव ने रेल मंत्री रहते हुए हजारों नौकरियां आउटसोर्स कर दी। इन लोगों ने सालों से देश को सचमुच में बेच दिया है। उन्होंने संपत्ति को बचाने के लिए इंडिया गठबंधन बनाया है। अमित शाह के साथ हुई Bihar भाजपा कोर ग्रुप की बैठक। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ भाजपा कोर ग्रुप की बैठक हुई। इसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा के साथ Bihar के दोनों डिप्टी सीएम सम्राट चौधरी और विजय सिन्हा भी मौजूद रहे और इनके अलावा मंगल पांडे, संजय जायसवाल, Sushil Modi, नित्यानंद राय और भाजपा प्रभारी विनोद तावड़े भी बैठक में शामिल हुए। इधर एनडीए में सीट शेयरिंग अभी तक फाइनल नहीं हो। मालूम हो कि फिलहाल Bihar के मुख्यमंत्री Nitish Kumar इंग्लैंड के लिए रवाना हो चुके हैं। वहीं एलजेपीआर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान ने भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा से मुलाकात की है। भारत बनाम इंग्लैंड के पांचवें टेस्ट मैच में रोहित शर्मा और शुभम गिल ने शतक जड़ दिया है। रोहित शर्मा ने अपने टेस्ट करियर का बारहवां शतक जड़ा है, जबकि शुभम गिल ने अपने शतक को पूरा कर लिया है। इस टेस्ट सीरीज में शुभम गिल ने अपने दो शतक पूरे किए हैं, हालांकि तीन बार वो शतक से चूक गए थे। खबर लिखे जाने तक भारत को दो झटके लग चुके हैं। रोहित शर्मा आउट हो चुके हैं और इनके अलावा शुभम गिल भी आउट हो गए हैं। उन्होंने 150 गेंद पर 11 रन की पारी खेली है, जबकि रोहित शर्मा ने 103 रन बनाया है। महिला दिवस पर पीएम नरेंद्र मोदी ने देश की महिलाओं को दिया बड़ा तोहफा। महिला दिवस पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश की महिलाओं को बड़ी सौगात दी है। केंद्र सरकार की ओर से एलपीजी गैस सिलेंडर की कीमत में एक सौ रुपए की कमी की गई। इसकी जानकारी पीएम नरेंद्र मोदी ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स के माध्यम से शेयर की है। पीएम की ओर से बताया गया है कि इससे करोड़ों परिवार के ऊपर आर्थिक बोझ में कमी आएगी और इसके साथ ही इससे पर्यावरण के संरक्षण में भी मदद मिलेगी। पूरे परिवार के स्वास्थ्य पर भी अच्छा असर पड़ेगा। प्रधानमंत्री ने कहा है कि एलपीजी गैस के दाम में कमी आने से नारी शक्ति को बढ़ावा मिलेगा। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत से लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है रंजीत मिश्रा, राजकिशोर महतो, सादुल्ला पालवी, नवल किशोर झा, गोनर शर्मा, पवन सिंह, रवि कुमार राम, वेद प्रकाश सिंह, पिंकू राज, रंजीत सोरीन, वरुण कुमार, नौशाद राजा, राजकुमार, इंद्रजीत, धर्मेंद्र कुमार, मोहम्मद शकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का हमारा सवाल है, आपके इलाके में शिवरात्रि को लेकर क्या माहौल है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना नहीं भूलें। धन्यवाद।